Hello guys, welcome to Studyphilia Education. So दोस्तों, जैसे कि हम Russia के इम्पोर्टेंट फैक्ट्स के पार्ट जो सीरीज को रन कर रहे हैं, उसी में आज हम फैक्ट सिक्स को, आई मीन फैक्ट्स के जो पार्ट सिक्स है, है ना, उसको हम डिस्कस करने वाले हैं। As you know, we were discussing the Russian Revolution, right? और हमने लास्ट टाइम 1905 का जो रेवोल्यूशन था Russia का, वो हमने डिस्कस किया था। ब्लडी संडे क्या था वो हमने जाना था, है ना। और वहाँ की जो दो मेजर पॉलिटिकल पार्टीज़ थी जो फॉर्म हो रही थी, जो दो ग्रुप थे, उनके बारे में भी हमने पढ़ा था, मेनली बोल्शेविक एंड मेंशेविक के बारे में। नाउ आपको एक बार मैं रिकैप कराता हूँ थोड़ा सा। हमने ये पढ़ा कि वहाँ की इकोनॉमी कैसी थी, वहाँ की सोसाइटी कैसी थी as per worker and as per जो फार्मर थे उनकी क्या कंडीशन थी वहाँ की, राइट। दूसरा <coughs> सॉरी <coughs> दूसरा हमने क्या देखा कि किस तरीके से वहाँ पे कंडीशन चेंज हो रही थी, है ना। वहाँ पे लोग क्या चाह रहे थे कि वहाँ पे पार्लियामेंट आए, इलेक्टेड गवर्नमेंट आए, पर ऐसा नहीं था। और लोगों ने डिमांड किया और जब उन्होंने मार्च किया, है ना, अपनी डिमांड को लेके, वेजेस को लेके, उनकी कुछ मांगे थी। और ऐसा कब हुआ था? सर्टेन एक इवेंट हुआ था जिसमें चार जो सोशलिस्ट वर्कर्स थे, एसोसिएशन से जो ग्रुप से जुड़े हुए थे, उनको वहाँ की एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी ने निकाल दिया था, है ना। तो जिसकी वजह से एकदम से जो भीड़ थी वो गुस्साया हुआ था, क्योंकि वहाँ पे क्या था कि उन, उनकी वेजेस तो इंक्रीज हो नहीं रही थी, परचेजिंग पावर कम हो गई थी, इकॉनमी और बैड हो गई थी, है ना, महँगाई इतनी ज़्यादा हो गई थी वहाँ पे, तो सरवाइव करना लोगों के लिए मुश्किल हो रहा था। इन सारी समस्याओं को लेके अपार्ट फ्रॉम जो उनकी खुद खुद की मांगे थी कि आठ घंटे का वर्किंग आवर हो और वे, वेजेस जो है या वर्कर की जो लाइफ स्टाइल है या उनके वर, उनके जो फेयर वेल, वेल के लिए कुछ चीज़ें किए जाएं, वो निहत्थे वो जो किंग का रॉयल पैलेस है <coughs> सॉरी, वहाँ पे सभी लोग गैदर होते हैं, जाते हैं अपनी मांग को रखने के लिए, पर होता क्या है, उनके ऊपर गोलियां बरसा दी जाती हैं, जिसमें हंड्रेड से लोग से ज़्यादा लोग लोगों की डेथ होती है करीब, और थ्री हंड्रेड से ज़्यादा लोगों जो है वुंडेड हो जाते हैं, जख्मी हो जाते हैं। तो ये चीज़ हमने पढ़ा था और उसके हमने आफ्टर मैथ भी पढ़ा था। आफ्टर मैथ में ये हुआ था कि इवेंट ऑफ सीरीज जो रेवोल्यूशन के थे, है ना, तो वो लोग क्या, अ, क्या करते हैं, अ, चलता रहता है ऐसे प्रो-, है ना, प्रोटेस्ट वगैरह पूरे Russia में। स्टूडेंट लेवल पे भी स्टार्ट हो जाता है, यूनिवर्सिटीज क्लोज हो जाती हैं, डॉक्टर्स, इंजीनियर, जितने भी प्रोफेशन के थे सारे लोग अब प्रोटेस्ट कर रहे होते हैं। इसके प्रेशर में क्या होता है, जो किंग होता है वो एक, अ, इलेक्टेड पार्लियामेंट जो है, अ, लाता है, जो कि कंसल्टेटिव बोल सकते हो, जिसे कोई भी काम करना होगा किंग को वो कंसल्ट करके पार्लियामेंट से तभी कोई चीज़, रूल, कोई वर्क वो इम्प्लीमेंट करेगा। पर क्या होता है, उसको हमने क्या बोला था, ड्यूमा। उसके बाद जो फर्स्ट ड्यूमा वो लोग, अ, स्थापित करते हैं, है ना, इलेक्ट करके लाते हैं, उसको डिजॉल्व कर दी जाती है। ऐसे ही सेम सेकंड भी आती है, उसको भी डिजॉल्व कर देते हैं। तो अब यहाँ पे होता क्या है, जो थर्ड वाला आता है, जो थर्ड इलेक्टेड ड्यूमा आते हैं, उसमें सारे के सारे लोग कंजर्वेटिव होते हैं, यानी कि उनके रिश्तेदार, उनके मनचाहे लोग, जो कि उन क्वेश्चन ना कर पाए किंग पे, कि उनके वर्क पे, उनके काम पे, तो ऐसे लोग रहते हैं। और ये जो ड्यूमा है, काफ़ी लंबे टाइम तक चलता है, पाँच, पाँच साल अपना पूरा कर, पूरा टाइम भी, टाइम भी पूरा करता है। फिर हम देखते हैं कि ये सारी चीज़ें ऐसी ही रहती हैं, राजा के अगेन कंट्रोल में आ जाता है। प्रोटेक्ट, ये जो प्रोटेस्ट हुए हैं होते हैं Russia में, एक बार रेवोल्यूशन, रेवोल्यूशन की जो चिंगारी उठी होती है उसको दबा दी जाती है। अब ऐसे ही टाइम बीतता है, 1906, 1907, 1908, 1909, 10, 11, है ना, 13। अब आता है वहाँ पे वर्ल्ड वॉर का टाइम। अब वर्ल्ड वॉर के टाइम पे भी Russia को, Russia में भी काफ़ी चीज़ें देखने को मिल जाती है कि किस तरीके से लोग मोनार्की के खिलाफ जाने लगते हैं। जो किंग जार है लुइस, सॉरी मैं लुई बोलता हूँ, सो जार निकोलस सेकेंड, उसके खिलाफ जाने लग जाते हैं, उसको नापसंद करते हैं, अनपॉपुलर हो जाते हैं। अब ये सारी कहानी हम वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के टाइम का हम यहाँ पे देखेंगे कि उस टाइम पे Russia की, की क्या कंडीशन थी, है ना। तो आप सभी बच्चों से मेरी रिक्वेस्ट है या आप सभी लोग अपने नोटपैड लेके बैठा करें जब भी पढ़ें, और ख़ासकर अगर आपके पास मैप वगैरह है आप मैप भी लेके बैठ सकते हो, राइट, एटलस वगैरह है, समथिंग लाइक। दूसरी चीज़ ये है कि जो भी मैं क्वेश्चन पूछूं आप सभी लोग अटेम्प्ट करें और क्वेश्चन भी देखें, और वीडियो को प्लीज़ प्लीज़ पूरा आप देखें। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो उस वक्त आप वीडियो को स्टार्ट मत कीजिए। जब आपका स्टडी का टाइम होता है, जो आपने, आपने अपने लिए अलॉट किया हुआ है, तभी आप वीडियो को देखें, राइट।
तीसरी चीज़ है, वीडियो को ज़रूर लाइक कर दिया कीजिए, क्योंकि एक सेकंड लगते हैं लाइक करने में, इस, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगता। ये बस मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। और इस टॉपिक से Russian Revolution एंड ऑल, कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है, इनफैक्ट आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो चलो आज की सीरीज को हम आगे बढ़ाते हैं। The first world war and the Russian empire. जो पहला वर्ल्ड वॉर था और जो Russian Empire था वो हम देखते हैं, है ना। आप सभी को पता है जो वर्ल्ड वॉर फर्स्ट हुआ था बिटवीन 1914 से लेके 1918 तक हुआ था। और मैं ये भी आपको बता दूं, ये जो Russia था ये 1918 तक वॉर में नहीं था, 1917 तक ही था। ऐसा क्यों, वो भी हम समझेंगे। ऐसा इसलिए था, चलो मैं बताता हूँ आपको, क्योंकि 1917 में यहाँ पे क्या आ जाता है, रेवोल्यूशन, फरवरी रेवोल्यूशन आता है, अक्टूबर रेवोल्यूशन आता है। तो जिसमें क्या होते हैं, जो भी वहाँ पे गवर्नमेंट फॉर्म होती है वो अपने आप को विड्रॉ कर लेती है। वो क्यों, आगे हम रीजंस भी समझेंगे। चलो, जो वर्ल्ड वॉर फर्स्ट लड़ी जा रही थी वो दो मेन वर्ल्ड पावर, आपस में दो मेन वर्ल्ड पावर थी जिसमें लड़ी जा रही थी, जिसका पहला नाम था central powers versus allied power, है ना, एलाइड बोल सकते हो या एलाइड पावर। ये जो Central Powers थे इसमें कुछ कंट्रीज थे या एम्पायर आप बोल सकते हो उस टाइम पे था, है ना। जर्मनी था, ऑस्ट्रेलियन एंड हंगरी एम्पायर भी था, टर्की भी था। ये चीज़ें अभी हम मैप पे भी देखेंगे, नो वरी, ठीक है, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और जो एलाइड पावर था फ्रांस, ब्रिटेन और Russia के साथ स्टार्ट हुआ था। लेटर में इटली एंड रोमानिया भी आते हैं और यूएसए भी आता है। यूएसए हमेशा बाद में ही एंट्री मारता है हीरो की तरह, ठीक है, ऐसे ही है <laughs> वर्ल्ड वॉर में। आगे देखते हैं, the war was fought outside Europe as well as in Europe. अब देखो वर्ल्ड वॉर बोला ही क्यों गया, मैं आपको समझाता हूँ। ये जो वॉर्स लड़ी जा रही थी ना, ये यूरोप में तो लड़ी ही जा रही थी, पर क्या हो रहा था, बाहर भी लड़ी जा रही थी, है ना। अगर देखा जाए पूरे वर्ल्ड में लड़ा, इसीलिए वर्ल्ड वॉर है। वो कैसे, आपको एक छोटा सा एग्जांपल मैं समझाता हूँ। मोस्टली ये जो आपको ब्रिटेन दिख रही है, है ना, फ्रांस दिख रही है, इसमें से इनमें से बहुत सारी जो कंट्रीज थी इनकी क्या थी, क्या थी बताओ। चलो नहीं पता, मैं बताता हूँ। इनकी कॉलोनीज हुआ करते थे, जिनमें से एक हमारा भारत भी था, इंडिया, जो कि उस समय ब्रिटेन की कॉलोनी हुआ करती थी। और हमारे बहुत सारे ट्रूप्स, हमारे बहुत सारे सोल्जर्स ब्रिटेन की तरफ से लड़ रहे थे, है ना। वो यहाँ से, इंडिया से वहाँ पे भी लड़ने गए थे यूरोप में। और चलो एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है, जिसकी मेमोरी में भी में है ना, जब इंडियन सोल्जर फाइट कर रहे थे, लड़ रहे थे, उन्हीं की मेमोरी में आपका आ, इंडिया गेट बनाया गया है, है ना। जो इंडिया गेट आप देखते हो दिल्ली में, और इन ब्रिटिश ने बनवाया था, ये ट्रू है। और यू ये क्यों बनवाया था? इसीलिए उनको ट्रिब्यूट करने के लिए जो वर्ल्ड वॉर में फाइट किए थे, है ना, ब्रिटिश की तरफ से। तो ब्रिटिश इंडिया हुआ करता था, जो कि वहाँ हमारे भी सोल्जर, काफ़ी सारे सोल्जर मारे गए थे, है ना, शहीद हुए थे वहाँ पे, ऐसे बोल सकते हैं हम, बेटर होगा। हाँ, इसीलिए बोला गया है कि ये जो वर्ल्ड वॉर लड़ा जा रहा था वो आउटसाइड यूरोप भी लड़ा जा रहा था और यूरोप में भी लड़ा जा रहा था। ये है मैप। चलो हम न्यूट्रल जो पावर्स हैं, ये इस कलर के आप देख रहे होगे, क्रीम कलर के, उनको पहले एक्सक्लूड कर देते हैं। स्वीडन, नॉर्वे, आइसलैंड, आइलैंड बोल आइसलैंड ही है, और कुछ कंट्री यहाँ पे भी है, जैसे स्विट्ज़रलैंड भी है, और यहाँ पे नीदरलैंड्स है, है ना, और बेल्जियम तो था ही वॉर्स में, आप देख सकते हो। ऐसे ही स्पेन था। ये क्या थी, ये कंट्री जो थी ये न्यूट्रल थी, ये वर्ल्ड वॉर में नहीं लड़ी। आप देखते हैं जो सेंट्रल पावर, ये हल्का पिंक से कलर का है, ये सारे सेंट्रल पावर थे। जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया एंड हंगरी, है ना, और ऑटोमन एम्पायर फैला हुआ था, काफ़ी बड़ा था। ये सेंट्रल पावर में थे। ये एक तरफ से लड़ रहे थे, किसके साथ? एलाइड पावर के साथ। एलाइड पावर में क्या था? ये आपका पूरा यूके था, फ्रांस था, इटली था, है ना, ऐसे ग्रीस, सर्बिया। और लड़ाई किसकी वजह से हुआ था? यही छोटी सी कंट्री से, उसकी अलग से ही स्टोरी है क्यों ये वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुआ था, ठीक है। तो अभी हम <clears throat> वर्ल्ड वॉर को रसिया के पर्सपेक्टिव से ही पढ़ रहे हैं, ठीक है। इनफैक्ट हम वर्ल्ड वॉर डिस्कस करेंगे अलग से एक टॉपिक में, ठीक है, नो वरी इसके लिए। और ये रसिया पूरा है ही, है ना, उस टाइम का Russian Empire बोल बोलेंगे, वो ज़्यादा बेटर होगा। Present day Poland and all, Ukraine, ये सारी जो कंट्री थी ये Russian Empire में आती थी। आई होप ये मैप आपको क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़े, नाउ हम देखते हैं relation between first world war and Russian empire के बीच में। इनिशियली क्या होता है, जो वॉर होती है वो सपोर्टेड होती है, है ना, that mean tsar was supported, मतलब जो रशियन पीपल थे, जो रशियन सोल्जर थे, इवन वहाँ की पूरी जनता, नेशनलिज्म की भावना थी लोगों में, वो वो सपोर्ट कर रहे थे वॉर वॉर को। और फिर क्या है, इस तरीके से राजा को भी वहाँ पे, किंग को भी, जार को भी सपोर्ट कर रहे थे, उनको भी सपोर्ट मिल रहा था।
Over the time of period support to Tsar went down. जो सपोर्ट था लोगों का वो जार का धीरे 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 कम होता गया। क्यों? वो कुछ हम रीजन यहाँ पे देखते हैं। कुछ रीजंस है जिसकी वजह से लोगों का सपोर्ट कम हो गया राजा के according. Tsar refuse to consult the main parties in Duma. जो ड्यूमा फॉर्म की गई थी आपको याद होगा, है ना, वहाँ पे जो पार्टीज बनी थी इवन उन्हीं के खुद के लोग थे जो कंजर्वेटिव ही पीपल थे उसमें भरे हुए थे। राजा क्या कर दिया था, रिफ्यूज कर देता था, उन उनसे भी कंसल्ट नहीं करता था वॉर्स के लिए। तो वो लोग भी इनको सपोर्ट नहीं करते थे कि देखो जब किंग, जब जार हमसे ही कंसल्ट नहीं कर रहा है, वॉर लड़ी जा रही है, है ना, तो हम हमसे क्योंकि कोई कंसल्टेंट कंसल्ट नहीं कर रहे हैं किसी भी आ, कोई जो पार्टीज में कोई भी आ, आ, राजनेता था, कोई भी लोग थे, उनसे कोई कंसल्ट कंसल्ट नहीं करता था और अपने मनमानी से लड़ाई लड़ी जा रही थी। जैसे जो किंग था, जो जार था, वो लीड कर रहा था। अ मॉन्क कॉल्ड रासपुतिन, ये भाई साहब बहुत बड़े हैं, इनका रोल है <laughs> राजा के परिवार में। मेड द ऑटोक्रेसी अनपॉपुलर। अब ये कैसे ऑटोक्रेसी को अनपॉपुलर करते हैं मैं आपको बताता हूँ। ये जो आ, आपको पता होगा जरीना अलेक्जेंड्रा है ना, ये कहाँ से हैं, ये जर्म ओरिजिन जो है इनका जर्मन, ये जर्मन थी बट इनकी शादी हो जाती है, जर्मन प्रिंसेस होती हैं जो कि जार के साथ आ, इन, इनका विवाह संपन्न होता है, शादी हो जाती है। उसके बाद क्या होता है, इनका एक आ, बेट, इनकी बेटियां भी होते हैं और एक बेटा भी होता है जो कि बहुत प्रिय होता है इनको, और किंग और क्वीन को, है ना, ऐसा समझिए। और बेटा क्या होता है, एक बार बीमार हो जाता है और कहीं से लोगों से पता चलता है रुस रासपुतिन है जो कि इनके पास मैं मैथोलॉजी बोल सकते हो, ऐसी कुछ डिवाइन पावर्स हैं जिसके तहत उनके बेटे को सही कर देता है। इनफैक्ट कुछ ऐसा होता भी है, उनका बेटा सही हो जाता है। इससे क्या होता है, जरीना काफ़ी प्रभावित होती हैं और इनको अपने राज में ले आती हैं और धीरे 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 ये जो रासपुतिन है इनका इन्फ्लुएंस जरीना अलेक्जेंड्रा और ये जो जार निकोलस सेकेंड थे, इन पे प्रभाव पड़ने लग जाता है। इवन ये इन्फ्लुएंस करते हैं उनके डिसीजन को भी। तो इसलिए लोगों को नापसंद थे रासपुतिन और लोग कहते थे कि ये रासपुतिन जो है आ, कोई जादू टोना कर दिया है राजा और रानी के ऊपर और जैसे मर्जी चाह रहा है वैसी चीज़ें हो रही हैं, जैसा रासपुतिन चाह रहा है कर, करवा रहा है चीज़ें, है ना। तो इसलिए भी लोग नाराज़ थे, इसलिए भी इन अनपॉपुलर हो रहे थे वहाँ के चार, है ना। जो थोड़ा सा सपोर्ट था और भी कम हो रहा था। दूसरा ये भी बड़ा रीजन था, जैसे मैंने आपको बताया लड़ाई किसके भी किसके बीच लड़ी जा रही थी? एक तरफ थी आ, सेंट्रल पावर, जिसमें जर्मनी मेन कंट्री था, है ना, जो लड़ रहा था वर्ल्ड वॉर वन में भी और टू में भी यही सेम कंट्री होती। तो अब ये ओरिजिन कहाँ के, कहाँ का ओरिजिन थी ये? आ, जर्मनी से थी। तो अब धीरे धीरे इन, इनका भी सपोर्ट इसलिए भी कम हो रहा था कि ये जो जरीना अलेक्जेंड्रा हैं यह जर्मनी से हैं, तो अपनी रिश्तेदारी हो सकता है लड़ाई में निभा रहे हों। <laughs> एंड पुअर एडवाइज़र, और ये पुअर एडवाइज़र हुआ करती थी। जैसे आपने आ, जब हम पढ़ रहे थे सॉरी फ्रांस रेवोल्यूशन में आ, जो क्वीन होती थी, है ना, वो भी एक बहुत पुअर एडवाइज़र थी, मैरी एंटोनेट, है ना, आपने पढ़ा था ना, प्रिंसेस थी कहाँ की? ऑस्ट्रिया की, ठीक है। तो वो भी एक पुअर एडवाइजर थी और ये भी एक पुअर एडवाइजर थी, और ऊपर से ये जर्मन ओरिजिन थी, सोने पे सुहागा था, इसलिए भी अनपॉपुलर हो रही थी ये लोग। ये जो आ, ये बोल सकते हो, ये जो रूल था इनका, ये तो ये जो क्वीन थे, किंग थे, रासपुतिन की वजह से भी अनपॉपुलर। इनकी पिक्चर्स देख लेते हैं। ये हैं भाई साहब रासपुतिन जो इन्फ्लुएंस कर रहे थे, ये हैं क्वीन जरीना अलेक्जेंड्रा, राइट। ये है एक उनकी फैमिली पिक्चर, आप देख सकते हो। ये है उनका बेटा और ये उनकी बहनें हैं, चार बहनें, और उनकी मदर क्वीन, है ना, अलेक्जेंड्रा। भाई साहब हैं अंकल जी निकोलस सेकेंड, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। कुछ ऐसे कार्टून्स बन रहे थे वहाँ पे रसिया में, लोग बना बना के शेयर कर रहे थे कि रासपुतिन के गोदी में दोनों बैठे हुए हैं, है ना, जार और क्वीन, कि किसका इन्फ्लुएंस है? Rasputin on royal family. Royal family पे किसका इन्फ्लुएंस है? रासपुतिन। इसलिए भी अनपॉपुलर हो रहे थे लोग। तो अब होता क्या है ना, और चीज़ें समझते हैं क्यों सपोर्ट नीचे जाता है, है ना। ये कुछ रीजन तो आपको पता हो गया कि अनपॉपुलर क्यों थे, लोगों का सपोर्ट कम क्यों हो गया था जार के प्रति। अब यहाँ पे समझते हैं थोड़ा सा वॉर्स के रिलेटेड, है ना। War was fought on two fronts. जो लड़ाई लड़ी जा रही थी वो दो फ्रंट्स पे लड़ी जा रही थी, है ना। मैं आपको समझाता हूँ यहाँ पे मैप पे। ये बीच में निकली है कंट्री, ठीक है, कौन सी, मैंने अभी आपको बताया था सेंट्रल पावर, है ना। इधर से Russian Empire लड़ाई लड़ रहा था और इधर से जो एलाइड पावर में थे यूके, फ्रांस और इटली। तो ये जो कंट्री थी, है ना, ये जो ऑटोमन एम्पायर था, ऑस्ट्रियन हंगेरियन एम्पायर था और जर्मनी थी, ये दोनों तरफ से फेस कर रही थी लड़ाइयाँ। इधर से भी इनके सैनिक लड़ रहे थे और इधर से भी लड़ रहे थे इनके सैनिक, है ना। अब होता क्या है और चीज़ें मैं आपको बताता हूँ, है ना, आगे धीरे धीरे। तो अब जो वॉर था ईस्टर्न फ्रंट से भी लड़ा जा रहा था। ईस्टर्न और वेस्टर्न समझ में आया? मैं आपको समझ, ये है ईस्टर्न फ्रंट, ये है western front, ठीक है, इतना समझिए, ये वेस्ट में है और ये है ईस्टर्न फ्रंट, ठीक है। तो war on eastern front different from the western front, मैं आपको समझाता हूँ कैसे डिफर था western फ्रंट से ईस्टर्न फ्रंट की लड़ाई, है ना। वो इस तरीके से था, casualty were more on eastern front as compare to western front. जो कैजुअलिटीज थी, जो सिपाही शहीद हो रहे थे, जो मारे जा रहे थे रशिया, है ना, ईस्टर्न फ्रंट में, क्योंकि रशियन सोल्जर ही फाइट कर रहे थे इधर, तो वहाँ पे कैजुअलिटीज ज़्यादा थी in compare to western front. ऐसा क्यों, मैं आपको बताता हूँ। ये पिक्चर देख रहे हो, ये है ट्रेंच की पिक्चर, है ना। जो western front था, जो फ्रांस था, या ये लोग फ्रांस था मेनली, आप यही समझिए, जब जर्मनी से लड़ाई कर रहा था उधर, तो उन्होंने इतने बड़े बड़े ऐसे ट्रेंचेस बनाए हुए थे, गड्ढे इस तरीके से देख रहे, तो जिसके अंदर ये लोग छुप के ऐसे लड़ाई करते थे, है ना, यहाँ से गन फायर करते थे। तो ये ट्रूप्स ऐसे ही यहाँ पे गड्ढों में रह के लड़ाई करते थे वर्ल्ड वॉर वन में, है ना। देख रहे हो, ये सोल्जर्स हैं। तो ये आर्मी लड़ रही है western front से, तो जाहिर सी बात है यहाँ पे ये लोग लोग कम मारे जाएंगे, इनको डायरेक्ट गोलियां नहीं लगेंगी, लगेंगी ऐसा नहीं है, बट यहाँ पे चांसेस कम है, तो कैजुअलिटीज इधर कम थी। और जो रसिया की तरफ से लड़ाई लड़ी जा रही थी, वहाँ उस साइड पे वो लोग जस्ट आमने सामने लड़ाई लड़ रहे थे, जैसे आपने वॉर में देखा होगा मूवियों में, तो वैसे ही लड़ रहे थे, बट वो लोग ट्रेंचेस का यूज नहीं कर रहे थे। ये आप ट्रेंचेस देख सकते हो किस तरीके से बरसात में पानी भी भर जाता था, है ना। ये ट्रूप्स आप देख सकते हो। उस तरी उस टाइम की लड़ाई कुछ अलग ही थी दोस्तों, है ना, अलग तरीके से ही लड़ाई लड़ी जाती थी। तो ये चीज़ें थी, तो इसी वजह से ये जो रीजन था कैजुअलिटीज़ का, वो रसिया के साइड से ज़्यादा था। हालांकि ये जो एलाइड पावर थी ये वॉर में जीत रही थी, बट रसिया उधर से डिफीट हो रहा था, वहाँ के उनके सोल्जर काफ़ी मारे जा रहे थे। Defeat war shocking and demoralising. अब उनको डिफीट मिल रही थी, उनके सारे सोल्जर मारे जा रहे थे और वहाँ की जनता को शॉक कर रहे थे उनके सोल्जर्स को, और वो लोग डीमोरलाइज हो रहे थे, है ना, क्योंकि वो लोग यही समझ रहे थे कि उनका जो किंग है, जो उनका जार है, उनके सपोर्ट में नहीं है, उनकी बातें ही नहीं मान रहा है, जिस तरीके से कंसल्ट करना चाहिए, टैक्टिक्स बनी बनानी चाहिए, वो कोई कंसल्ट नहीं है, कंसल्ट नहीं कर रहा है, है ना, गवर्नमेंट सपोर्ट नहीं कर रही है जिस तरीके से, और हम बस वॉर को लड़े जा रहे हैं और कैजुअल्टीज़ हो रही हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोग मारे जा रहे हैं सोल्जर्स हमारे, और हमें डिफीट सहना पड़ा। तो ये एक इनको डीमोरलाइज कर रही थी वहाँ के लोगों को, है ना, वहाँ के सिपाहियों को। Now the first world war had deep impact on Russia. और ये जो First World War था वो बहुत ही डीप इम्पैक्ट था Russia के ऊपर। वो कैसे था वो भी हम अब समझ, समझते हैं। ये आप ट्रेंचेस देख लीजिए जो मैंने आपको दिखाई है ना। वो अब वो डीप इम्पैक्ट को समझते हैं किस तरीके से Russia इम्पैक्ट हुआ था इस वर्ल्ड वॉर की लड़ाई से। Russia's army lost badly in Germany and Austria between 1914 and 1916। इन दो सालों में जो Russia थी वो जर्मनी और ऑस्ट्रिया में बहुत ही ज़्यादा हार रही थी, बहुत ही बुरी तरीके से, leading to large large casualties. Seven million casualties by 1917, क्योंकि 1917 तक ही Russia लड़ाई में रहा था, तो सेवन मिलियन लोगों की मृत्यु हो चुकी थी, वो शहीद हो चुके थे उनके सोल्जर्स, है ना। सेवन मिलियन, सेवन मिलियन का मतलब सेवेंटी लाख पीपल, राइट। आपको पता है ना, one million equal to ten lakh, तो सेवेंटी लाख लोगों की डेथ हो चुकी थी वहां के सोल्जर्स की। Now the destruction of crops and building led to over three million refugees in Russia. Now आप ये सोचोगे ये क्या चीज़ है, destruction of crops and building, ये किस तरीके से, मैं आपको समझाता हूँ। जब ये रशियन सोल्जर लड़ रहे होते हैं ना, मैप पे आते हैं, सपोज ये जर्मनी की आर्मी है, ये ऑस्ट्रिया की आर्मी है। अब ये ट्रूप्स यहाँ से घुसते हैं ऐसे Russia की तरफ बढ़ते हैं, और रशियन के जो सोल्जर हैं वो भागते हैं अंदर की तरफ, आओ अंदर आओ और आओ। और ये जब जाते हैं अंदर, Russia में जो भी फसल्स हैं, क्रॉप्स हैं, उनको जला देते थे, और जो बिल्डिंग है खुद ही वो डिस्ट्रॉय कर देते थे। आप सोच रहे हो कि बड़े मूर्ख थे इनके सैनिक, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि इनकी अपनी टैक्टिक्स थी कि ये लोग जितना अंदर आएंगे उसके बाद ये फंस जाएंगे और ये लोग भूख से मर जाते। हालांकि ऐसा भी होता है, वहाँ के लोग, ये जो सोल्जर्स होते थे, ठंड और भूख की वजह से मर जाते, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही ठंड पड़ती है, है ना, Russia में कड़ाके की ठंड।
तो ये लोग इस तरीके से अपनी टैक्टिस को कर रहे थे। यहाँ की जो लोग थे, यहाँ की जो जनता थी, वो खींचते गई कहाँ, अंदर की तरफ, है ना, अंदर लेते हटाते गए लोगों को, और यहाँ की जो फसलें थी और जो बिल्डिंग्स थी उनको डिस्ट्रॉय करते गए। तो ये इनकी एक टैक्टिस थी जिसकी वजह से क्या हुआ, three million, I mean thirty lakh peoples, है ना, जो है रिफ्यूजीज आ गए वहां पे, है ना, यहाँ पे Russia में। Now soldier didn't wish to fight such war. जो सोल्जर्स थे अब वो लड़ना नहीं चाहते क्योंकि वो डिमोरलाइज हो चुके थे। जैसे मैंने आपको बताया, वो ऐसा ही सोच रहे थे, ऐसा ही बोल रहे थे कि उनका जो किंग है, जो जार है, उनको सपोर्ट नहीं कर रहा है, कंसल्ट नहीं कर रहा है, कोई अलग से टैक्टिस नहीं बना रहा है, और हम लड़ाई पे लड़ाई लड़े जा रहे हैं और Casualties हुई जा रही है लोगों की, है ना, और हम ये लड़ाई लड़ ही क्यों रहे हैं। Now the war also had a severe impact on industry. अब ये जो वॉर होती है इनके इंडस्ट्री पे भी बहुत ही सीवियर इम्पैक्ट पड़ता है। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, German control of the Baltic Sea. आपने बाल्टिक सी देखा है मैप पे? चलो मैपिंग करते हैं। नाउ ये है सोल्जर्स, ये है कुत्ता, ये डॉग भी, डॉगी भी बैठा हुआ है। जिस तरीके से आप देख सकते हो, ये कोई भी वॉर नहीं लड़ना चाहते, है ना। चलो आपको ये मैप दिखाता हूँ। ये 1914 का मैप है। ये जैसे मैंने आपको बताया था कि कुछ पावर्स थी, सेंट्रल पावर और एलिट पावर। तो ये Russia, ये है बाल्टिक सी, है ना। जो इनका व्यापार होता था Russia का, ये बाल्टिक सी से होके, ऐसे नदन सी से होके गुजरता था। और ऊपर का, ऊपर से जो आर्कटिक सी था, यहाँ से, यहाँ से भी रास्ता था। हालांकि Russia में पोर्ट्स हैं, बट क्या होते थे वो वार्म पोर्ट नहीं थे। आपको वार्म पोर्ट पता होगा ना, जहाँ पे पानी हमेशा आ, जमता नहा, जमता नहीं हो, क्योंकि ऊपर जो है काफ़ी बर्फ पड़ती थी और ठंड की वजह से वहाँ के जो पानी होता था वो बर्फ से जम जाता था, जिसकी वजह से व्यापार करना संभव नहीं था, है ना। तो एक जो रीजन था, ये जो जर्मनी था, इस पे इसका हो जाता है कंट्रोल बाल्टिक सी पे। कैसे? यहाँ पे इन्होंने अपनी वॉरशिप डिप्लॉय कर देती है, डिप्लॉय की होती है। यहाँ पे पूरा ये ब्लॉक कर दिया जाता है इसको, जिससे Russia व्यापार ना कर पाए। यहाँ पे देखते हैं, यहाँ ना डीप इम्पैक्ट हम पढ़ ही रहे थे। तो German control of the Baltic Sea, जैसे मैंने आपको बताया, कंट्रोल हो जाता है। Russia was cut off from the other supplies supplier, मतलब कि कहीं से अगर सप्लाई भी आनी है फ्रांस से, यूके से, कहीं से भी सब है ना, इंडस्ट्रियल गुड्स के लिए, वो सब ब्लॉक हो चुके थे। जब सप्लाई ही ब्लॉक हो जाएगी, कच्चा माल ही नहीं आएगा, इंडस्ट्री में बनेगा, है ना, तो इंडस्ट्री भी ठप हो गई ना। ये है बाल्टिक सी पर और देख लीजिए, ये है जर्मनी, ये पूरा ब्लॉक कर देते हैं, है ना। और जैसे ये बाल्टिक नेशंस हैं, ये है Russia, गल्फ ऑफ फिनलैंड है, जिस तरीके से यहाँ पे ये पोर्ट है, यहाँ से इनका व्यापार होता था, ये हो जाता है ठप। ये थोड़ा बड़ा मैप आप देख लीजिए, है ना, Russia, सेंट पीटर्सबर्ग ये शहर है यहाँ पे, तो गल्फ ऑफ फिनलैंड ये भी आपको दिख रहा होगा, ये बाल्टिक नेशंस हैं जैसे देखा। तो ये जो जर्मनी है ये पूरा ब्लॉक कर देते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये है German blockade of Baltic Sea, ये है शिप्स, वॉरशिप्स, ये इस तरीके से पूरा ब्लॉक कर दिया जाता है रास्ते। अगर कोई शिप आने की कोशिश भी करता है उसको लूट लिया जाता है या रोक लिया जाता था या लड़ाई हो जाती थी, ठीक है। तो आगे नहीं जाता था, जाती थी रशियन शिप्स। तो ये चीज़ें थी ना। और क्या चीज़ें हुई, जो एबल्ड बॉडी मैन वर्क, जो लोग काम करने लायक थे, है ना, जो जो मैन थे, जो काम कर सकते थे, कंट्रीब्यूट कर सकते थे रशियन इकोनॉमी में काम करके, उनको वॉर के लिए बुला लिया गया था। आप देख देख ही सकते हैं First World War में कितना डिस्ट्रक्शन हुआ था। सेवन मिलियन पीपल जो थे डाई, मर चुके थे लड़ाई में, सोल्जर्स, है ना, शहीद हो चुके थे, तो मारे गए थे वो लोग। तो यहाँ पे भी एक चीज़ देखने को मिली कि जो लोग काम करने लायक थे उनको भी आर्मी में भी रख लिया गया था, है ना, और वो लड़ाई के लिए, अपने देश के लिए लड़ाई लड़ रहे थे। Now large supplies of grains were sent to feed army. जो बहुत बड़ी सप्लाईज भी होती थी ग्रेन्स की, वो आर्मी को भेज दिया जाता था उनको, उनके खाने के लिए। इवन आपने देखा होगा ऐसे ही कुछ सिचुएशन इंडिया में हुआ था जब बंगाल फेमाइन आई हुई थी, जो बहुत सारी सप्लाईज हो, होती थी वो आर्मी को भेज दिया गया था, जिसकी वजह से बंगाल में जो जनता थी बहुत सारी मारी गई थी। वो क्या नंबर्स था, आप चाहो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हो। नाउ शॉर्टेज ऑफ लेबर हुआ, जब ये लोग चले गए जो काम कर सकते थे, लेबर की भी शॉर्टेज हो गई। नाउ जो वर्कशॉप थी छोटी छोटी जो प्रोड्यूस कर रही थी एसेंशियल गुड्स, उन वो भी बंद हो गए, लोग थे ही नहीं काम करने के लिए, तो कहाँ से चलेगी चीज़ें।
जिस तरीके से आप देख रहे हो Russia की इकोनॉमी ठप हो रही थी। For the people in the cities bread and flour become scarce. Now जब प्रोडक्शन नहीं होगा, चीज़ें जो रिसोर्सेज हैं वो स्केयर हो जाती हैं, कम हो जाती हैं, तो आपस में क्या होता है, और भी रीजन बढ़ जाते हैं रेवोल्यूशन। ये चीज़ आपने फ्रेंच रेवोल्यूशन में भी देखा था। इसमें ब्रेड जो एसेंशियल गुड्स हैं उनके दाम बढ़ जाते हैं, आटा ब्रेड जो भी है, लोगों कमी हो जाती है, है ना, लोगों को कम मिलता है शहर, शहरों में खाने पीने के लिए, तो उससे क्या एक अलग ही सिचुएशन क्रिएट हो जाती है। By the winter of 1916 riots at bread shop were common. ये जो दंगे होते थे, लड़ाइयाँ हो जाती थी रोटी के लिए, ब्रेड्स के लिए, शॉप पे वो कॉमन हो गई थी, हर जगह खाने के लिए लड़ाइयाँ होती थी Russia में। ऐसी सिचुएशन हो गई थी। तो आप समझ सकते हो किस तरीके की सिचुएशन हो गई थी, जो कि अब वहाँ पे जो जार था उसके, उसके बस में नहीं था कि उसको वो कवर कर पाए, चीज़ें उसको हैंडल कर पाए, उनके हाथ से बाहर थी चीज़ें। तो यही सारी वजह आगे जो Russian Revolution है 1917 का, फेब्रुअरी रेवोल्यूशन आएगा, फिर अक्टूबर रेवोल्यूशन, ये सारे कारण बनते हैं। ठीक है, I hope आज का ये जो लेक्चर है, आज का जो ये, ये सारा टॉपिक था, आपको समझ में आया होगा किस तरीके से आपने देखा Russia इवॉल्व होता है वर्ल्ड वॉर फर्स्ट में, है ना, किस तरीके से बहुत सारी सैन जो उनकी आर्मी थी अराउंड सेवन मिलियन उनकी डेथ हो जाती है, मारे जाते हैं, और इकोनॉमिक कंडीशन यहाँ की बिगड़ जाती है, इंडस्ट्री ठप हो जाती है, लोग भूख के लिए मरने लग जाते हैं, ब्रेड के लिए इवन 1916 तक, 17 में तो वॉर से ये विड्रॉ कर लेते हैं Russia, बट लोगों में कितना आक्रोश हो जाता है, रियोट्स फैलने लग जाते हैं जगह जगह पे, दुकानों पे, है ना, क्योंकि चीज़ें महंगी हो जाती हैं, रिसोर्सेज जो हैं स्केर्स हो जाते हैं। I hope ये सारी चीज़ें आपको समझ में आई होगी और आज के लेक्चर आपको पसंद आया होगा। अगर हाँ, आप लोग फीडबैक दे सकते हो अपना, और इवन आपका अपना कुछ भी डाउट है बेझिझक आप मेरे से पूछ सकते हो। मैं आप सभी के कमेंट को पढ़ता हूँ और आंसर भी करता हूँ, है ना। और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और शेयर करना चाहिए अगर आप किसी भी ग्रुप में जुड़े हुए हैं, आप वीडियो को शेयर कर सकते हैं, ठीक है। नाउ आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। मैं Puneet Tiwari signing off. Thank you for watching, thank you.